नमस्कार मैं हिने सिर्वास्तों आप देख रहे हैं प्रगति मीडिया प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी जी ने मजदूरों के लिए एक बड़ा आईलान किया है अब मजदूरों को अपने ही गावों में रोजगार मिलेगा प्रधान मंतरी जी ने इसकी सुरूआत 116 गावों है लेकिन इतने वर्षों से हमारे देश में क्रिसी और किसान को बेवज़े के नियमों और कानूनों से बांद कर रखा गया था आप सब किसान साथी जो सब मेरे में सामने बैटे हैं आप तो खुद ही इतने सालों से इस बेवज़ी को मैसूस कर रहे होगे किसान अपनी फसल कहां बेचे सकता है अपनी फसल को स्टोर कर सकता है या नहीं कर सकता है ये भी ताय करने का अधिकार किसान को नहीं दिया गया था इस तरह के बेदभाव वाले कानूरों को हमने दो सब्ता पहले खत्प कर दिया है अब आप कहां फसल बेचेंगे ये सरकार ताय नहीं करेंगी बाबू लोग अधिकारी लोग ताय नहीं करेंगे बलकि आप मेरा किसान खुद ताय करेंगा अब किसान अपने राजी के महार भी अपनी फसल बेच सकता है और किसी भी बाजार में बेच सकता है अब आप अपनी उपज का अच्छा दाम देने वाले व्यापारियों से कम्पनियों से सीधे जुड़ सकते हैं उन्हें सीधे अपनी फसल बेच सकते हैं पहले जो कानून फसल के स्टॉक करने पर रोक लगाता था अब उस कानून में भी परिवर्तन कर दिया रहा है साथियों आत्म निर्भर भारत पैकेज में किसानों की फसल रखने के लिए कोड स्टोरेज बने किसानों को सीधे बाजार से जोड़ा जाए इसके लिए भी एक लाग करोड के निवेश की गोश्णा की गई है जब किसान बाजार से जुड़ेगा तो अपनी फसल को जादा दामों पर बेचने के रास्ते भी खुलेंगे आपने आत्मंदिर भर भारत अभ्यान के तहट एक और फैसले के बारे में भी सुना होगा आपके गावों के पास कस्बों और छोटे शहरों में स्थानिये उपज से अलग अलग-अलग उत्पाद बने पैकिंग वाली चीजें बने इसके लिए उद्योग समूब बनवाएं गयाएंगे इसका बहुत बड़ा लाप किसानों को होने जा रहा है अब जैसे खगड़िया में मक्का की फजल कितनी अच्छी होती है लेकिन अगर किसान मक्के के उत्पाद बनाने वाली कंपनियों से सीधा जुड़ जाए खगड़िया की मक्का के लोकल प्रोड़क तैयार हो तो कितना फाइदा होगा इसी तरह बिहार में मकाना है लीची है केला है हमारी यूपी में आवला है आम है राजस्थान में मीच है मद्यप्रदेश की डाले है उड़िसाज आरखन में वनों की उपजे है कि हर जिले में ऐसे अनेक लोकल उत्पाद है जिन से जुड़े उद्योग पास में ही लगाये जाने की योजना है